क्या सोचा था बेन स्टोक्स की टीम इंडिया बिना बुमराह के है तो टॉस जीतकर पहले बैटिंग करोगे और रोहित शर्मा खुश हो जाएगा, तुमको बधाई देगा, बोलेगा जाओ दोहरा शतक लगाओ और बैज़बॉल का खेला दिखाओगे, लंबा लंबा स्कोर बनाओगे, पर तुम्हारी उम्मीदों पर गर्म पानी फेर दिया आकाशदीप ने। वैसे तो बचपन से आकाशदीप परिवार की जिम्मेदारी उठाते नजर आए हैं, तभी तो आज पहुंचते ही अंग्रेजों के तीन बल्लेबाजों को उठा लिया और टूट पड़ा। अंग्रेजों पर तीन विकेट जल्दी निकालकर अंग्रेजों की आगे से गीली और पीछे से पीली कर दिया। भारत और इंग्लैंड के बीच खेली जा रही सीरीज में भारत की ओर से अब तक चार खिलाड़ी डेब्यू कर चुके हैं। सबसे पहले डेब्यू किया रजत पाटीदार ने, फिर सरफराज और ध्रुव जुरे ने, और अब इस लिस्ट में सबसे लेटेस्ट नाम जुड़ा है आकाशदीप का। रांची टेस्ट में टीम इंडिया के लिए आकाशदीप तीन सौ तेरहवें खिलाड़ी बने और एक जोरदार डेब्यू किया और दिन के पहले सेशन में वो अकेले ही अंग्रेजों पर टूट पड़े। तीन विकेट उन्होंने निकाले और अंग्रेजों के होश उड़ा दिए, मगर जो रूट ने अपने दोनों पैर बड़ी मजबूती से जमा दिए और शतक लगाकर इंग्लैंड को अच्छी स्थिति में ला दिया है। अगर भारतीय गेंदबाज जो रूट को जल्दी से गार्डन में नहीं भेजा तो रोहित शर्मा कैसे बोलेंगे, जो गार्डन में घूमेगा उसकी माँ बहन दो कर देंगे। आकाशदीप की कहानी बड़ी दिलचस्प है। वो कैसे भारतीय टीम में आए, चलिए जानते हैं। बिहार से आने वाले आकाशदीप के पिता शुरुआत में नहीं चाहते थे कि बेटा क्रिकेट खेले। गलती उनकी नहीं थी, क्योंकि बिहार में उस वक्त लेदर क्रिकेट का मतलब बर्बादी था। बीसीसीआई ने भ्रष्टाचार के आरोप में बिहार क्रिकेट संघ की मान्यता खत्म कर दी थी। साधारण शब्दों में इतना समझिए कि बिहार से अलग होकर झारखंड बना, उसको मान्यता मिल गई और वह रणजी ट्रॉफी खेलने लगा। बिहार की स्थिति जस की तस रही। आकाशदीप को पड़ोसी भी बहुत ताने मारते थे, कहते थे कि अपने बच्चों को इसकी संगति से दूर रखो, सबको क्रिकेट का चस्का लगाकर बिगाड़ देगा। अब आकाशदीप के लिए बिहार में रहना बहुत मुश्किल हो गया था। आकाशदीप ने बिहार छोड़कर पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर का रुख किया। वहां पर टेनिस क्रिकेट खेलकर लोग पैसे कमा सकते थे। पिता ने कई बार आकाशदीप को सरकारी चपरासी बनने के लिए कहा। पिता ने फॉर्म भी लाकर दिया, लेकिन बेटे ने इनकार कर दिया। वह फॉर्म भर देते थे और एग्जाम में खाली शीट जमा कर वापस घर आ जाते थे। दुर्गापुर में आकाशदीप ने टेनिस क्रिकेट में अपना मुकाम बना लिया। ऐसा हो गया कि उन्हें हर मैच के लिए पाँच से छह हजार रुपए दिए जाने लगे। जिस टीम में आकाशदीप खेलते थे उस टीम की जीत बगैर खेले ही सुनिश्चित हो जाती थी। इस बीच भी आकाशदीप ने लेदर क्रिकेट की प्रैक्टिस करना बंद नहीं किया। दुर्गापुर के लोकल क्लब में वह दिन रात जोर लगाते थे। आकाशदीप को उस क्लब के जरिए आगे बढ़ने का मौका मिलता। इसी बीच उनके पिता का निधन हो गया। चार महीने के भीतर बड़ा भाई भी चल बसा। कुल मिलाकर यह कि छह महीने में आकाशदीप की दुनिया बदल गई। अब इस लड़के पर परिवार के भरण पोषण की जिम्मेदारी थी। आकाशदीप बताते हैं कि इस दौर में उनके आंसू भी सूख गए थे। आकाशदीप ने तीन साल के लिए क्रिकेट छोड़ दिया और मां का ध्यान रखने के लिए छोटी मोटी नौकरी करने लगे। उनके चेहरे से खुशी हमेशा के लिए जा चुकी थी। तीन साल बाद भी क्रिकेट आकाशदीप से छूट नहीं पाया। उन्होंने जो भी पैसे कमाए सब मां को देकर वापस दुर्गापुर, बंगाल लौटे। लोगों ने सलाह दी कि कोलकाता चले जाओ, वहां अगर किसी क्लब से जुड़कर लेदर क्रिकेट खेलोगे तो आगे बढ़ने का मौका है। अपने एक कजिन ब्रदर के साथ कोलकाता में आकाशदीप ने छोटा सा कमरा किराए पर लिया। खाने पीने की दिक्कत थी, यहाँ तक कि पहनने ओढ़ने के लिए कपड़े भी नहीं थे। सिर्फ क्रिकेट था जिसकी बदौलत आकाशदीप की सांस चल रही थी। मेहनत रंग लाई और बंगाल की अंडर 23 क्रिकेट टीम में उनका सिलेक्शन हुआ। इसके बाद इस युवा खिलाड़ी ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। आज मां के सामने आकाशदीप को टेस्ट डेब्यू करने का मौका मिला है। भगवान ने उनकी सुन ली।